Hello friends, welcome to Jani Talks. तो आज की इस वीडियो में दोस्तों हम डिस्कस करने वाले हैं himachal pradesh की नदियां यानी कि River of himachal pradesh। तो दोस्तों हमने अब ये सीरीज़ शुरू करी है, हम पूरा theory wise HP GK discuss करने जा रहे हैं। अगर जिसको भी HP gk पूरा theory wise पढ़ना है तो वो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं या फिर हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं। दोस्तों ऐसे तरीके से आपको समझाया जाएगा कि आपको इस वीडियो में ही प्रश्न याद हो जाएंगे, आपको किताब पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। और सबसे बड़ी बात दोस्तों, अगर आपको इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए दोस्तों तो आप हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर लेना, वहां पर आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। एक बार आप इसको रीड कर लेंगे दोबारा से तो आपको दोस्तों ये फिर वीडियो में ही याद हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो काफ़ी शानदार रहने वाली है। हम पूरा दोस्तों जो भी himachal pradesh में नदियां हैं, उनकी सहायक नदियां हैं, जो भी पेपर में प्रश्न बनते हैं उन सभी से हम पूरे प्रश्न जो है वो कवर करेंगे। तो दोस्तों वीडियो काफ़ी शानदार होने वाली है। अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो दोस्तों आप सभी को पता है himachal pradesh में मुख्यतः कितनी नदियां हैं। तो दोस्तों मुख्यतः himachal pradesh में मुख्यतः जो हैं वो पांच नदियां हैं। जो मेन बड़ी नदियां हैं वो है पांच। कौन कौन सी नदियां हैं? तो दोस्तों ये है सतलुज, रावी, ब्यास, चिनाब और यमुना। तो ये पांच नदियां हैं। सबसे पहले इनके बारे में दोस्तों हम मेन मेन फैक्ट जान लेते हैं। तो मुख्य नदियां himachal pradesh में कितनी होगी? तो मुख्य नदियां होगी पांच। कौन कौन सी? रावी, यमुना, ब्यास, सतलुज और चिनाब। तो ये पांच नदियां हैं मुख्य सब himachal pradesh में। और बात करें दोस्तों इसमें फैक्ट जो क्वेश्चन पूछा जाता है, सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो सबसे लंबी नदी हो गई आपकी सतलुज। सतलुज जो है दोस्तों लंबाई के आधार पर सबसे बड़ी नदी है, यानी कि अगर बात करें सबसे लॉन्गेस्ट की तो लॉन्गेस्ट होगी सतलुज। और बड़ी बात करें बिगेस्ट यानी कि बाई वॉल्यूम, अगर पानी के हिसाब से बाई वॉल्यूम जल घनत्व के हिसाब से तो वो जो है बड़ी नदी चिनाब हो जाएगी। और सबसे छोटी नदी यानी कि जिसकी जो लेंथ है दोस्तों सबसे कम है himachal pradesh में, प्रवाह क्षेत्र सबसे कम है तो वो है यमुना रिवर का। तो तीन मेन फैक्ट जो हैं आपने याद रखने हैं। और दोस्तों ये सबसे बड़ा फैक्ट है कि कुल लंबाई के आधार पर यमुना जो है वो सबसे बड़ी नदी है। इसकी कुल लंबाई जो है 1525 किलोमीटर है। तो दोस्तों आपको वैसे तो यमुना जो himachal pradesh में सबसे छोटी नदी है यमुना, लेकिन अगर कुल लंबाई की बात करें जैसे सतलुज जो है इसकी himachal pradesh में लंबाई जो है वो 320 किलोमीटर है।
तो दोस्तों वैसे यमुना जो है, यमुना की बहुत कम है, 22 किलोमीटर के अराउंड इसकी लेंथ है। लेकिन अगर बात करें कुल लंबाई की, जैसे सतलुज की 1448 किलोमीटर, जो forty eight, अ, फोर्टीन फोर्टी एट जो है वो सतलुज की कुल लंबाई है। उसी आधार पर यमुना जो है वो सबसे बड़ी नदी है himachal pradesh की नहीं, ऐसे himachal pradesh की नदियों में तो 1525 ये हो गया। वैसे himachal pradesh के हिसाब से यमुना हिमाचल की सबसे छोटी नदी है और कुल लंबाई के आधार पर यमुना जो है वो सबसे बड़ी नदी है। तो ये आपने याद रखना है। I hope आपको ये सब याद हो गया होगा, लग गया होगा पता। बाद में एक बार हम फिर इसका रिवीजन करेंगे। तो नेक्स्ट है दोस्तों, अब एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं उनके वैदिक नाम से और सांस्कृतिक नाम से जो नदियां हैं और उनके उद्गम स्थान से। तो दोस्तों ये हमने कवर करा है। तो बात करें सतलुज रिवर की, तो दोस्तों सतलुज रिवर का जो प्राचीन नाम है यानी कि वैदिक नाम है वो है सतुद्री। और सतलुज रिवर निकलती कहाँ से है? तो दोस्तों ये निकलती है मानसरोवर झील से, यानी कि मानसरोवर झील के राक्षसताल के समीप से निकलती है सतलुज रिवर। तो इसका वैदिक नाम हो गया सतुद्री। और बात करें दोस्तों इसका संस्कृत, सांस्कृतिक नाम भी है तो वो है शतुद्रु, आपने याद रखना है। और आगे बात करें ब्यास की, तो ब्यास का जो वैदिक नाम है दोस्तों वो है अरिजकिया। और कहाँ से निकलती है ब्यास रिवर? तो ये निकलती है दोस्तों बारालाचा दर्रे से, यानी कि जो हो ब्यास रिवर की बात करें तो, अ, ब्यास जो है दोस्तों ये, ये निकलती है आपके जो रोहतांग दर्रा है उसके पास से निकलती है। यहाँ पर मिस्टेक हो गई है, ब्यास जो निकलती है दोस्तों वो निकलती है, ब्यास जो निकलती है वो निकलती है रोहतांग दर्रे से निकलती है, बारालाचा दर्रे से तो चिनाब रिवर निकलती है। तो यहाँ पर कंफ्यूज हो गया है, बड़ा भंगाल से रावी निकलती है, रोहतांग दर्रे से ब्यास निकलती है। इसको आप रहने दो, मैं आपको बताता हूँ। सतलुज की बात करें तो सतलुज निकलती है मानसरोवर झील से, ब्यास जो निकलती है वो रोहतांग दर्रे के समीप से निकलती है, चिनाब जो निकलती है वो निकलती है बारालाचा दर्रे के समीप से, और जो रावी निकलती है दोस्तों वो निकलती है बड़ा बंगाल से। और यमुना नदी उत्तराखंड के यमुनोत्री जो कालिंद पर्वत है बंदरपुछ यम, बंदरपुछ पर्वत से या फिर यमुनोत्री हिमानी से निकलती है जो यमुना रिवर है। तो यहाँ पर राइटिंग में थोड़ा मिस्टेक हो गया है। और बात करें इनके वैदिक नाम की, तो दोस्तों सतलुज का हो गया सतुद्री, ब्यास का हो गया रिजकिया। ब्यास का कई बार सांस्कृतिक नाम भी पूछ लिया जाता है, तो दोस्तों वो है बिपाशा। और नेक्स्ट है रावी का जो वैदिक नाम है वो है दोस्तों पुरुषिणी, और इसका जो सांस्कृतिक नाम है वो है इरावती। नेक्स्ट है चिनाब रिवर जो है इसका वैदिक नाम है अस्कनी, और यमुना का है कालिंदी। तो कालिंदी से आप रख सकते हैं याद, यमुना का वैदिक नाम कालिंदी है और यह कालिंद पर्वत से निकलती है। तो इसमें आपने कंफ्यूज नहीं होना है। कहाँ से निकलती है सतलुज? सतलुज निकलती है मानसरोवर से, ब्यास निकलती है रोहतांग दर्रे से, रावी निकलती है बड़ा भंगाल से, यमुना निकलती है कालिंद पर्वत से, और ब्यास निकलती है दोस्तों रोहतांग दर्रे से, और चिनाब जो है वो निकलती है आपकी बारालाचा दर्रे से। I hope ये भी आपको याद हो गया होगा।
अब बात करते हैं दोस्तों सतलुज रिवर की। अब हम इनको डिटेल में डिस्कस करते हैं। तो दोस्तों आपको मैंने बताया तो सतलुज रिवर है ये himachal pradesh की सबसे बड़ी नदी है और कहाँ से निकलती है ये ये निकलती है मानसरोवर झील के समीप राक्षसताल से निकलती है। सबसे लंबी नदी होगी, एक फैक्ट इसका है ये है। और बात करें इसकी दोस्तों कुल लंबाई की, तो इसकी कुल लंबाई मैंने बताया 1448 किलोमीटर है, जबकि himachal pradesh में इसका जो प्रभाग क्षेत्र है दोस्तों वो है 320 किलोमीटर। तो इससे भी प्रश्न बनता है himachal pradesh में सतलुज रिवर की लंबाई कितनी है, तो ये है 320 किलोमीटर, जो कि himachal pradesh की सबसे लंबी नदी है। और इसका जो मैंने बता दिया वैदिक नाम सतुद्री और सांस्कृतिक नाम जो है वो है शतुद्रु। और दोस्तों इससे एक अन्य प्रश्न बनता है। अब बात करें जो सतलुज रिवर है वो तो निकलती तो मानसरोवर झील से है, लेकिन ये himachal pradesh में जो प्रवेश करती है वो करती है किन्नौर जिले के शिपकी दर्रे से। इसका सही आपने याद रखना है कहाँ से निकलती है, तो ये निकलती है शिपकी दर्रे से, किन्नौर जिले के शिपकी दर्रे से जो सतलुज रिवर है वो himachal pradesh में प्रवेश करती है। जो जो मेन पॉइंट है दोस्तों वो मैंने काफ़ी हेडलाइट कर दिए हैं ताकि आपको आसानी रहे याद करने में। तो जो कहाँ से प्रवेश करती है हिमाचल में, तो ये करती है शिपकी दर्रे से। और उसके बाद दोस्तों किन्नौर को छोड़कर यह शिमला के छोहरा में प्रवेश करती है। कई बार छोहरा होता है वहाँ पर और कई बार बढ़ल होता है, तो आपने याद रखना है बढ़ल में भी बढ़ल लिखा होता है कई जगह और कई जगह छोहरा होता है। तो किन्नौर के बाद कहाँ प्रवेश करती है, किन्नौर के बाद शिमला में, और शिमला के बाद दोस्तों कुल्लू के साथ सीमा बनाती है थोड़ा सा, उसके बाद मंडी, उसके बाद आपने सोलन और उसके बाद बिलासपुर में ये सतलुज नदी जो है वो प्रवेश करती है। तो आपने इससे जुड़ी इतनी बातें याद रखनी है। तो himachal pradesh में मैंने बताया आपको मुख्यतः कितनी रिवर हैं, मुख्यतः जो हैं वो है 5 रिवर। कौन कौन सी, तो सबसे पहले सतलुज आ गई, उसके बाद चिनाब आ गई, ब्यास, रावी और यमुना। तो ये जो नदियां हैं दोस्तों 5, ये दो नदी तंत्र का भाग हैं। तो दो नदी तंत्र कौन कौन से हैं, जो, जो मुख्यतः दो नदी तंत्र हैं वो हैं, एक हो गया सिंधु नदी तंत्र और दूसरा है गंगा नदी तंत्र। तो दोस्तों चार जो नदियां हैं, जो चार नदियां हैं सतलुज, रावी, चिनाब और जो ब्यास हैं दोस्तों, ये जो है ये सिंधु नदी तंत्र का भाग हैं। जबकि यमुना जो है दोस्तों एक इकलौती यमुना जो है वो गंगा नदी तंत्र का भाग है। तो इसे भी प्रश्न पूछा जाता है, इसको भी आपने याद रखना है। दो नदी तंत्र का भाग हैं himachal pradesh की नदियाँ, चार जो हैं वो सिंधु नदी तंत्र का और एक जो यमुना है वो है गंगा नदी तंत्र का भाग। अब दोस्तों एक अन्य फैक्चुअल क्वेश्चन, जो सतलुज रिवर है इसको हिमाचल में ही सतलुज के नाम से जाना जाता है, तिब्बत में इसको जुंगती और मुक्सुंग के नाम से जाना जाता है। तो ये भी काफ़ी बार एग्जाम में प्रश्न आया है, सतलुज को तिब्बत में किस नाम से जाना जाता है? तो ये जाना जाता है जुंगती और मुक्सुंग के नाम से। तो ये आपने याद रखना है। नेक्स्ट अब आगे की बात करें तो सतलुज नदी जो है दोस्तों, मैंने बताया किन्नौर में बढ़ल जो शिमला है, किन्नौर से शिमला में जब प्रवेश करती है तो बढ़ल या फिर छोरा नामक स्थान में प्रवेश करती है। और जब सतलुज नदी मंडी जिले में प्रवेश करती है तो वो फिरनू गांव में प्रवेश करती है। तो आपने याद रखना है फिरनू गांव। और बात करें सतलुज रिवर की तो दोस्तों ये जब himachal pradesh को छोड़ती है बिलासपुर जिले का जो भाखड़ा गांव है या फिर यहाँ पर नैला गांव भी आपने याद रखना है, नैला गांव, नैला गांव को छोड़कर पंजाब में जो नंगल है उसमें प्रवेश कर जाती है himachal pradesh को छोड़कर। तो एंटर करती है शिवकी दर्रे से और छोड़ती है भाखड़ा गांव या फिर नैला गांव। सतलुज नदी पर ही दोस्तों himachal pradesh का सबसे बड़ा जो बांध है गोविंद सागर बांध बना है। अब बात करते हैं सतलुज की दोस्तों, इसकी जो सहायक नदियां हैं, मुख्य सहायक नदियां। दोस्तों सबसे पहले सतलुज प्रवेश करती है आपके किन्नौर डिस्ट्रिक्ट में। तो किन्नौर डिस्ट्रिक्ट में जो इसकी सहायक नदियां हैं वो हैं कसांग, तेती, यूला, मुलगन, स्पीति और बसपा। ये जो मुख्यतः ये जो है रिवर है, इन्हीं से ही एग्जाम में प्रश्न बनता है। वैसे ज्ञानथिंग, मूलंग, सोलिंग और दुलिंग जो है दोस्तों ये भी इसकी सहायक नदियां हैं, तो आपने याद रखना है। किन्नौर में इसकी जो सहायक नदियां हैं वो हैं कसांग, तेती, यूला, मूलगन, स्पीति और बसपा जो हैं। भावा भी आती है। कसांग, तेती, यूला, मूलगन, स्पीति और बसपा एक दो बार आपको पढ़े, आप पढ़ेंगे तो आपको यह याद हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों प्रवेश करती है जो सतलुज है वो किसमें प्रवेश करती है, वो करती है आपके शिमला ज़िले में। तो शिमला में जो इसकी सहायक रिवर हैं वो हैं नोगली, मछंद, बहरा, खेकर, छामदा और सबेरा। एक बार आप, एक दो बार आप पीडीएफ को पढ़ेंगे तो आपको याद हो जाएगा, या फिर आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। शिमला में सतलुज की जो सहायक नदियां हैं वो हैं नोगली, मछंद, बहरा, खेकर और छामदा जो हैं ये हैं शिमला, शिमला में सतलुज की सहायक नदियाँ। अब नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों, तो नेक्स्ट जो है मैंने बता दिया मेन मेन आपको पहले बता दिया, अब इनको भी थोड़ा डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं हम। तो सबसे पहले बसपा रिवर जो है कहाँ से निकलती है, बसपा पहाड़ियों से निकलती है। और किन्नौर के कटछम या फिर कल्पा की बात करें तो कल्पा के पास सतलुज में प्रवेश करती है। तो उनके संगम से भी प्रश्न पूछे जाते हैं कि कौन सी सहायक नदी कहाँ पर सतलुज रिवर में मिलती है। तो बसपा नदी कटछम कल्पा के पास सतलुज में मिलती है। तो एक ये हो गया पॉइंट। नेक्स्ट है स्पीति नदी। तो दोस्तों स्पीति जो है यह सतलुज की सबसे बड़ी सहायक नदी है। कहाँ से निकलती है? तो यह लाहौल स्पीति के कुंजम श्रृंखला से निकलती है। स्पीति जो है आपने याद रखना है, निकलती जो है वो कुंजम दर्रे से निकलती है, लेकिन मिलती कहाँ पर है? तो ये मिलती है नामगिया किन्नौर में। नामगिया भी आता है और कई जगह यहाँ पर खाब लिखा होगा, खाब या फिर नामगिया। तो आपने याद रखना है स्पीति नदी कहाँ पर सतलुज में मिलती है, तो किन्नौर जिले के नामगिया या फिर खाब नामक स्थान पर सतलुज नदी में मिलती है। तो ये, ये हो गया। नेक्स्ट है ये जो तेगपो और कब्जियां जो है दोस्तों ये स्पीति नदी की सहायक नदियां हैं। तो ऐसे भी पूछा जाता है कि स्पीति की सहायक नदियां या फिर सतलुज की सहायक नदियां, तो यहाँ पर तेगपो और जो कब्जियां हैं ये दोनों जो हैं स्पीति की सहायक नदियां हैं। एक मेन फैक्ट ये हो गया। बाकी मैंने नोगली आपको बता दिया, नोगली कहाँ पर है, तो दोस्तों नोगली जो है ये शिमला में है, सतलुज की सहायक नदी है। कहाँ मिलती है, तो नोगली खड्ड जो है दोस्तों ये रामपुर शहर में सतलुज नदी से मिलती है। I hope आपको अच्छे से पता लग गया होगा। नेक्स्ट अब बात करें तो दोस्तों मेन क्वेश्चन इस इससे भी पूछा जाता है। एक आपको अन्य सहायक रिवर से मैं आपको क्वेश्चन बता देता हूं। तो दोस्तों सहायक रिवर जब जो सतलुज रिवर है वो बिलासपुर में प्रवेश करती है तो बिलासपुर में दो तीन मुख्य जो सहायक खड्ड हैं वो हैं, एक अली खड्ड और घम्बर खड्ड जो हैं वो मेन इसकी सहायक नदियां हैं। दोस्तों अली खड्ड के किनारे ही जो himachal pradesh का नहीं बल्कि पूरे एशिया का जो फिश फार्म है यानी कि दियोली मछली प्रजनन केंद्र है दियोली, वो अली खड्ड के किनारे स्थित है। और ये अली खड्ड जो है ये सतलुज की सहायक नदी है और एक होगी घम्बर खड्ड। तो इससे आपने ये जो दो तीन मैंने बताई बिलासपुर की, ये भी आपने याद रखनी है। अब नेक्स्ट चलते हैं आगे की ओर। तो आगे है दोस्तों स्वां रिवर। तो स्वां रिवर का आपने नाम सुना होगा। स्वां रिवर जो है ये दोस्तों ये बहती है ऊना ज़िले में। कहाँ बहती है? ऊना ज़िले में। तो दोस्तों ऊना ज़िले में यह बहती है और ऊना ज़िले को यह दो भागों में बांटती है। तो ये भी प्रश्न आता है कि कौन सी नदी ऊना ज़िले को दो भागों में बांटती है, तो वो है स्वां रिवर। और इसे himachal pradesh में दोस्तों या फिर ऊना में दुख का दरिया भी कहा जाता है, सोरो ऑफ ऊना कहा जाता है स्वां रिवर को। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है। और बात करें स्वां रिवर की, इसकी जो सहायक नदियां हैं तो दोस्तों वो हैं मलाट, ताकेबाली, हुम, बरेड़ा, गरनी, पनोजा और गुबरी जो हैं यह इसकी सहायक नदियां हैं। एक बार फिर से साथ साथ बोलिए, मलाट, ताकेबाली, हुम, बरेड़ा, गरनी, पनोजा और गुबरी जो हैं दोस्तों यह सहायक नदियां हैं किसकी? स्वां रिवर की। और जो स्वां रिवर है दोस्तों यह जसवां घाटी में बहते हुए आनंदपुर साहिब के पास सतलुज में मिल जाती है। तो यानी कि ये भी सतलुज की ही सहायक नदी है। तो कहाँ मिलती है? आनंदपुर साहिब में मिल जाती है। जसवां घाटी किसको कहते हैं दोस्तों? ऊना डिस्ट्रिक्ट को। ऊना का जो पुराना नाम था वो था जसवां। नेक्स्ट अब चलते हैं आगे की ओर। तो अब आगे दोस्तों सतलुज रिवर हमने डिस्कस कर लिया, तो अब चलते हैं ब्यास रिवर की ओर। तो दोस्तों ब्यास रिवर जो है मैंने आपको बता दिया, इसका जो वैदिक नाम है वो है रजकिया और सांस्कृतिक नाम जो है वो है विपाशा। आपको वीडियो में ही याद हो जाएगा, मेरी गारंटी है दोस्तों। तो नेक्स्ट क्वेश्चन मैंने आपको बताया, सॉरी, ब्यास नदी जो है दोस्तों कहाँ से निकलती है? तो जो पीर पंजाल पर्वत से निकला है रोहतांग दर्रे से। तो मैंने आपको बता दिया कहाँ से निकलती है ब्यास रिवर, रोहतांग दर्रे से। और रोहतांग दर्रे का दोस्तों पुराना नाम जो था वो क्या था? भृगुतुंग। इससे भी प्रश्न बनता है पुराना नाम क्या था, तो वो है भृगुतुंग।
और बात करें इसकी, इस नदी की कुल लंबाई, तो दोस्तों कुल लंबाई जो है वो है 460 किलोमीटर। कुल लंबाई की बात करें तो वो हो गई 460 और हिमाचल में इसका जो प्रवाह क्षेत्र है वो है दो सौ छप्पन किलोमीटर। तो आपने याद रखना है। इसके बाद जो ब्यास नदी है दोस्तों वो रोहतांग दर्रे से निकल कर और फिर पंजाब के मिर्थल में प्रवेश कर जाती है और दोस्तों उसके बाद ये सतलुज में मिल जाती है ब्यास रिवर। तो जो ब्यास नदी है दोस्तों कहाँ निकलती है? रोहतांग दर्रे यानी कि कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में बहते हुए। उसके बाद दोस्तों यह बजोरा में मंडी में प्रवेश करती है। तो कौन से स्थान पर? बजोरा में मंडी में प्रवेश करती है और फिर मंडी को छोड़कर दोस्तों संधोल नामक स्थान पर यह कांगड़ा में प्रवेश करती है। तो दोस्तों कांगड़ा के फिर बाद में लास्ट में जो मिर्थल जगह है वहाँ पर यह पंजाब में प्रवेश कर जाती है। तो इससे जुड़ी आपने इतनी मेन बातें याद रखनी है। कहाँ से निकलती है? रोहतांग दर्रे से। वैदिक नाम क्या है? रिजकिया। सांस्कृतिक नाम क्या है? विपाशा। और रोहतांग दर्रे का पुराना नाम क्या है? वो है भृगुतुंग। कुल लंबाई की बात करें 460 किलोमीटर। हिमाचल में प्रवाह क्षेत्र जो है वो है दो सौ छप्पन किलोमीटर और मंडी जिले में प्रवेश करती है बजोरा नामक स्थान से और कांगड़ा में प्रवेश करती है संधोल नामक स्थान से और हिमाचल को छोड़ती है दोस्तों मिर्थल नामक स्थान पर। ये ब्यास नदी से संबंधित महत्वपूर्ण फैक्ट हो गए। अब बात करते हैं ब्यास की सहायक नदियों की। तो दोस्तों ब्यास की जो मुख्यतः सहायक नदियां हैं, ब्यास नदी जो है वो मुख्यतः तीन जिलों से होकर गुजरती है, तो कुल्लू, मंडी और कांगड़ा। तो ये तीन जिलों से होकर गुजरती हैं और इसकी जो सहायक नदियां हैं उनसे काफ़ी प्रश्न बनते हैं क्योंकि इसकी काफ़ी ज़्यादा सहायक नदियां हैं। तो चलते हैं अब जानते हैं हम कुल्लू ज़िले में जो इसकी सहायक नदियां हैं। तो दोस्तों कुल्लू ज़िले में जो ब्यास रिवर है इसकी जो सहायक नदियां हैं वो हैं आपके सामने सैंज, हारला, तीर्थन और पार्वती। ये मुख्यतः इसमें जो इसकी सहायक नदियां हैं सैंज रिवर, हारला, तीर्थन और पार्वती। तो बात करें सैंज रिवर की तो दोस्तों यह स्पीति घाटी के सुपाकनी चोटी से निकलती है। तो आपने याद रखना है सैंज रिवर कहाँ से निकलती है? स्पीति घाटी की सुपाकनी चोटी से और लारजी के पास यह ब्यास में मिल जाती है। लारजी स्थान आपने काफ़ी सुना होगा, यहाँ पर काफ़ी नदियों का संगम होता है। नेक्स्ट है दोस्तों हारला। तो हारला भुंतर के पास मिलती है ब्यास नदी में। और नेक्स्ट है तीर्थन। तीर्थन आपने सुना होगा तीर्थन नाम, तो तीर्थन नदी जो है वे पीर पंचाल श्रेणियों से होकर लारजी के पास ब्यास में मिलती है। तो सैंज भी लारजी के पास और तीर्थन जो है ये भी लारजी के पास ही ब्यास नदी में जाकर मिलती है। और बात करें पार्वती नदी की तो दोस्तों काफ़ी महत्वपूर्ण रिवर है ये है क्योंकि यह ब्यास नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी है। आपको पता होगा इसी पर himachal pradesh की सबसे बड़ी जल विद्युत परियोजना जो बनी है पार्वती पिन पार्वती परियोजना।
तो बात करें ब्यास की, ये सबसे बड़ी सहायक नदी है और कहाँ से निकलती है दोस्तों? तो ये निकलती है मानतलाई झील से। मानतलाई झील से निकलती है पार्वती नदी। तो कौन कौन सी नदियाँ होगी? एक होगी सैंज जो निकलती है पाकनी चोटी से और मिलती है लारजी में, हारला भुंतर के पास, तीर्थन जो है ये लारजी के पास, और पार्वती जो है ये मिलती है आपके ब्यास नदी में। कहाँ मिलती है? तो ये आपके लिए प्रश्न है। तो तीर्थन जो है ये मिल जाएगी आपके लारजी के पास, और ब्या पार्वती जो है ये सबसे बड़ी सहायक नदी है जो कि मानतलाई झील से निकलती है। नेक्स्ट हम आगे की बात करते हैं। अन्य भी दोस्तों जो कुल्लू में इसकी सहायक सहायक धाराएं हैं वो आपने याद रखनी है। सोलंग नाला आपने सुना होगा नाम कुल्लू में, तो सोलंग, मनालसू, फोजल, सरबरी, पतली कुल, ये जो रिवर हैं ये भुंतर के पास ब्यास नदी में मिलती हैं। तो कितने प्रश्न हो गए यहाँ से, इसकी जो सहायक नदियाँ हैं कौन कौन सी हैं? पहले तो बता दिया सैंज, हारला, तीर्थन और पार्वती, उसके बाद सोलंग, मनालसू, फोजल, सरबरी, पतली कुहल। तो ये जो हैं ये कुल्लू ज़िले में हो गई ब्यास की सहायक नदियाँ। अब हम आगे पढ़ेंगे मंडी ज़िले में ब्यास की सहायक नदियाँ। तो दोस्तों मंडी ज़िले में जो ब्यास की सहायक नदियाँ हैं मुख्यतः आप देख सकते हैं उहुल नदी, बेकर खड्ड, सोन खड्ड और ज्योणी खड्ड। ये जो चार हैं दोस्तों, ये चार मुख्यतः मंडी ज़िले में ब्यास की सहायक नदियां हैं। तो उहुल बात करें उहुल नदी की दोस्तों, उहुल नदी जो है यह पंडोह और मंडी के बीच ब्यास नदी में मिलती है। और जो बेकर खड्ड है दोस्तों ये संधोल में मिलती है। कहाँ मिलती है? संधोल में। तो मैंने आपको बताया संधोल नामक स्थान पर ही दोस्तों ये जो ब्यास रिवर है वो कांगड़ा ज़िले में प्रवेश करती है और बेकर खड्ड वहाँ मिलती है। अगला है सोन खड्ड। तो सोन खड्ड की बात करें तो सोन खड्ड जो है वो मिलती है ब्यास रिवर में काडी नामक स्थान पर। तो काडी नामक स्थान पर सोन खड्ड जो है वो मिलती है। और बात करें नेक्स्ट ज्यूनी खड्ड की, तो ज्यूनी खड्ड जो है दोस्तों ये पंडोह के पास ब्यास रिवर में मिलती हैं। तो ये चार रिवर जो हैं ये हो गई मंडी ज़िले में ब्यास की सहायक नदियाँ। अब चलते हैं हम कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट की ओर। तो दोस्तों कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट में भी काफ़ी इसकी सहायक नदियाँ हैं। तो बात करें इसमें दो भागों में इसको बांटा गया है, एक उत्तरवर्ती नदियां यानी कि उत्तर की ओर से आने वाली और दूसरी है दक्षिणवर्ती नदी यानी कि दक्षिण की ओर से आने वाली। तो जो कांगड़ा में उत्तरवर्ती ब्यास की सहायक नदियां हैं दोस्तों वो हो गई बिनवा, बाणगंगा, अवा, गज, चक्की ब्यास की उत्तरवर्ती सहायक नदियां हैं। तो दोस्तों गज जो है ये कहाँ मिलती है? ब्यास नदी में पौंग झील के पास मिलती है। गज जो है दोस्तों यह शाहपुर में बहती है और चक्की खड़ जो है दोस्तों यह नूरपुर के पास नूरपुर से होते हुए बहती है। और बात करें बाणगंगा की तो ये मेन कांगड़ा जो है वहाँ पर है और बिनवा जो है दोस्तों यह बैजनाथ में कांगड़ा जिले की कांगड़ा बैजनाथ में बहती है जो बिनवा।
बिनवा जो खड्ड है या फिर बिनवा जो सहायक नदी है ब्यास रिवर की। और बात करें दक्षिणवर्ती नदियों की दोस्तों, तो कुना और मान खड्ड जो है ये दक्षिण से ब्यास नदी में मिलती हैं, यानी कि हमीरपुर की ओर से दोस्तों यह कुना और मान खड्ड जो हैं यह सहायक नदियां हैं ब्यास जिले की कांगड़ा जिले में। तो दोस्तों ब्यास रिवर भी कंप्लीट हो गई है। I hope आपको काफ़ी अच्छे से समझ आ रहा होगा। एक दो बार आप इस वीडियो को देखेंगे और पीडीएफ को पढ़ेंगे तो दोस्तों आपको किताब पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब नेक्स्ट रिवर जो है दोस्तों वो है रावी रिवर। तो दोस्तों रावी रिवर जो है, रावी रिवर के प्राचीन नाम जो है यानी कि जो वैदिक नाम है वो है परुष्णी, मैंने आपको बताया। सांस्कृतिक नाम जो है इसका वो है इरावती। और कहाँ से निकलती है ये, तो धौलाधार पर्वत श्रृंखला के बड़ा भंगाल से निकलती है, कांगड़ा के बड़ा भंगाल से ये निकलती है। और बहती जो है दोस्तों ये बहती है चंबा डिस्ट्रिक्ट में, तो आपने ये याद रखना है चंबा डिस्ट्रिक्ट में बहती है, लेकिन निकलती कहाँ से है, तो कांगड़ा के बड़ा भंगाल से निकलती है। और इसके जो मुख्य सहायक सहायक हैं दोस्तों भांदल और तंतगिरी नामक जो नाले हैं, उसके बाद यह रावी नदी नदी के नाम से जानी जाती है। जब दोनों का संगम होता है भांदल और तंतगिरी नामक नालों का, उसके बाद रावी रिवर रावी नदी के नाम से जानी जाती है। तो निकलती है यह बड़ा भंगाल से और चंबा के दोस्तों जो खैरी नामक स्थान है वहाँ से ये प्रवेश कर जाती है जम्मू कश्मीर में। तो कौन से स्थान पर हिमाचल को छोड़ती है, तो खैरी नामक स्थान पर यह जम्मू कश्मीर में प्रवेश कर जाती है। तो बात करें इसकी कुल लंबाई की, तो कुल लंबाई इसकी है 720 किलोमीटर, जबकि हिमाचल में इसका जो इसका प्रवाह क्षेत्र है वो है 158 किलोमीटर। तो कुल लंबाई हो गई 720 और हिमाचल में इसकी कुल लंबाई है एक सौ अट्ठावन किलोमीटर। तो ये जो बातें हैं आपने रावी रिवर से संबंधित याद रखनी है। अब हम आगे चलते हैं, डिस्कस करते हैं रावी नदी की सहायक नदियों के बारे में। तो दोस्तों रावी नदी जो है बहती है मुख्यतः चंबे और चंबा डिस्ट्रिक्ट में, और इसके किनारे जो दो बसे मुख्य शहर हैं, एक आ गया आपका भरमौर, एक आ गया चंबा जो मेन चंबा शहर है। दोस्तों रावी की जो मुख्य सहायक नदियां हैं, एक है आपकी सियूल नदी। तो सियूल नदी आप देख सकते हैं, सियूल नदी का निर्माण कैसे होता है, तो संघनी खड्ड, विद्रोह खड्ड और जुबांस खड्ड जो है दोस्तों इनके संगम से सियूल नदी का निर्माण होता है। कौन कौन सी खड्ड? संघनी खड्ड, विद्रोह खड्ड और जुबांस खड्ड से सियूल नदी का निर्माण होता है। काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है सियूल किसकी सहायक नदी है, तो ये रावी की सहायक नदी है। ब्यारा बैरा होगी, सियूल हो गई और साल जो है, और ये मुख्यतः दोस्तों रावी की सहायक नदियां हैं और इन्हीं से एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, लेकिन हम डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं। तो संघनी, विद्रोह और जुबांस खड्ड के संगम से सियूल नदी का निर्माण होता है और ब्यारा खड्ड मिलने से सिउल नदी विशाल रूप धारण कर लेती है। तो दोस्तों जो बैरा खड्ड है वो जब सिउल नदी से मिल जाती है तो यह काफ़ी विशाल रूप धारण कर लेती है। तो बात करें जो हिमगिरी है ये चंबा डिस्ट्रिक्ट का है। चंबा डिस्ट्रिक्ट में हिमगिरी के क्षेत्रीय गांव में जो बैरा खड्ड है वो सिउल नदी में मिल जाती है। तो ये कहाँ होता है बैरा खड्ड और सिउल नदी का संगम? तो हिमगिरी, हिमगिरी आपने याद रखना है, हिमगिरी के क्षेत्रीय गांव में जो बैरा खड्ड है वो सिउल नदी में मिल जाती है। और सिउल नदी जो है वो लोअर चुराह के चोहड़ा नामक स्थान पर रावी नदी में मिलती है। तो ये जो मेन फैक्ट हैं आपने याद रखने हैं। कहाँ होता है बैरा और सिउल का संगम होता है दोस्तों क्षेत्रीय गांव में, और जो सिउल नदी है वो रावी नदी से मिलती है लोअर चुराह के चोहड़ा नामक स्थान पर। और बात करें अन्य सहायक नदियों की रावी की, तो दोस्तों ये होगी बढ़ल या फिर इसे बुड्ढल कहा जाता है, जो भरमौर का एरिया है, मेन भरमौर है, वहाँ से होते हुए बहती है और खड़ामुख नामक स्थान पर दोस्तों रावी नदी से मिल जाती है। ओबड़ी जो है ये चंबा के सुल्तानपुर के पास रावी नदी में मिलती है। और उसके बाद तुंदाहा, साल और बैराखड़ जो हैं ये मेन जो है दोस्तों सहायक नदियां हैं। एक हो गई, एक अन्य है, एक चिरचिंड आपने याद रखनी है, और एक छतराड़ी नाला जो है वो भी रावी की सहायक नदियों में गिना जाता है। तो ये होगी आपकी रावी रिवर। नेक्स्ट आप चलते हैं दोस्तों चिनाब रिवर की ओर। तो चिनाब जो है दोस्तों इसका जो वैदिक नाम है वो है अस्किनी। मैंने आपको पहले ही बता चुका हूँ मैं, वैदिक नाम जो है इसका वो है अस्किनी। और कहाँ से निकलती है? तो ये निकलती है दोस्तों बारालाचा दर्रे के समीप से। तो दोस्तों जो चिनाब नदी है ये बनती है मुख्यतः दो नदियों के मिलने से, चंद्रा और भागा। जो चंद्रा नदी है वो चंद्रताल झील से और जो भागा नदी है वो सूरजताल झील से निकलती है। तो काफ़ी आसान है। लाहौल स्पीति में ही दोस्तों चंद्रा और भागा नदियों के कारण ही इसको चंद्रभागा के नाम से भी जाना जाता है। लाहौल स्पीति में चिनाब रिवर को चंद्रभागा नाम से जाना जाता है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। चंद्रा नदी जो है वो निकलती है चंद्रताल से और भागा निकलती है सूरजताल से। तो ये मेन फैक्ट हो गए चिनाब रिवर से संबंधित। और बात करें दोस्तों इसका जल ग्रहण क्षेत्र, यानी कि जल ग्रहण क्षेत्र वो होता है दोस्तों, वो होता है जैसे उसकी जो सहायक नदियां और ये जो मेन नदी होती है उसके क्षेत्र में जो भी एरिया आता है वो होता है इसका जल ग्रहण क्षेत्र। तो कितना है इसका, वो है पचहत्तर सौ वर्ग किलोमीटर। और चिनाब की दोस्तों कुल लंबाई की बात करें तो ये है कुल लंबाई इसकी हो गई बारह सौ किलोमीटर, जबकि हिमाचल में इसकी जो लंबाई है वो है एक सौ बाईस किलोमीटर। तो कुल लंबाई हो गई बारह सौ और हिमाचल में हो गई एक सौ बाईस किलोमीटर। तो पानी के घनत्व के हिसाब से मैंने बताया बाई वॉल्यूम चिनाब जो है himachal pradesh की सबसे बड़ी नदी है। सबसे लंबी हो गई सतलुज और सबसे बड़ी हो गई चिनाब। और बात करें चिनाब की तो मैंने बताया यह है बारालाचा दर्रे से निकलती है। और चंबा में दोस्तों यह भुचिंद नामक लाहौल स्पीति बारालाचा दर्रा जो है वो है लाहौल स्पीति डिस्ट्रिक्ट में। तो चंबा डिस्ट्रिक्ट में जब प्रवेश करती है तो यह भुचिंद नामक स्थान पर दोस्तों प्रवेश करती है। और संसारी नाला संसारी नाला को छोड़कर दोस्तों यह कहाँ प्रवेश कर जाती है? ये जम्मू कश्मीर में प्रवेश कर जाती है। तो दोस्तों ये जो संसारी नाला है ये आपका पांगी वैली में पड़ता है। तो ये मेन फैक्ट हो गए। चंबा जिले में भुजिंद नामक स्थान से प्रवेश करती है और संसारी नाला संसारी नाला नामक स्थान पर दोस्तों यह कश्मीर में प्रवेश कर जाती है। तो ये मेन फैक्ट हो गए। और बात करते हैं अब इनकी सहायक नदियों की। तो चिनाब की जो दोस्तों सहायक नदियां हैं, मेन जो सहायक है वो है एक चंद्रा और दूसरी है भागा। तो मैंने बताया चंद्रा और भागा नदियों के संगम कहाँ पर दोस्तों, तो टांडी नामक स्थान पर दोस्तों इन दोनों नदियों का संगम होता है। तो काफ़ी मेन प्रश्न है, चंद्रा और भागा नदियाँ कहाँ पर मिलती हैं और कहाँ पर चिनाब रिवर का निर्माण होता है, तो टांडी नामक स्थान पर। तो चंद्रा नदी लाहौल घाटी के बारालाचा दर्रा के समीप चंद्रताल झील से निकलकर टांडी में भागा नदी में मिलती है। और जो भागा नदी है ये भी बारालाचा दर्रे के समीप सूरजताल झील से निकलकर टांडी में चंद्रा नदी में मिलती है। यहीं से चंद्रभागा या फिर चिनाब रिवर का निर्माण शुरू होता है। और बात करें अन्य इसकी जो सहायक नदियां हैं तो वो हो गया मियार नाला, तवी नदी, सैचू नाला, ये जो है इसकी सहायक नदियां हैं। कितनी हो गई? चंद्रा नदी, भागा नदी, मियार नाला, तवी नदी और सैंचू नाला जो है दोस्तों यह चिनाब की मुख्यतः सहायक नदियां हैं। तो चलते हैं अब हम आगे की ओर, यमुना रिवर की ओर चलते हैं। तो दोस्तों यमुना रिवर जो है मैंने बताया himachal pradesh की सबसे छोटी नदी है, सबसे कम इसका प्रभाग क्षेत्र है, यह सिरमौर डिस्ट्रिक्ट में बहती है। और बात करें वैसे ओवरऑल यह सबसे लंबी नदी है क्योंकि इसकी कुल लंबाई जो है वो है 1525 किलोमीटर। यह एकमात्र himachal pradesh में गंगा नदी तंत्र का भाग है। तो यमुना नदी का प्राचीन नाम है दोस्तों कालिंदी, और कहाँ से निकलती है? यह उत्तराखंड के कालिंद पर्वत यमुनोत्री से निकलती है। तो एक पॉइंट ये हो गया। और नेक्स्ट है यह यमुना नदी जो है उत्तराखंड के गढ़वाल से होते हुए himachal pradesh के सिरमौर के कहाँ पर, तो खोदरी मांजरी नामक स्थान पर दोस्तों यह प्रवेश करती है। तो काफ़ी मेन फैक्ट है, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है himachal pradesh के खोदर मांजरी, खोदरी मांजरी गांव गांव में ये प्रवेश करती है himachal pradesh में। और ताजेवाला नामक स्थान में ये himachal pradesh को छोड़कर हरियाणा में चली जाती है। तो कहाँ से प्रवेश करती है? खोदरी मांजरी से प्रवेश करती है और ताजेवाला नामक स्थान पर यह हरियाणा में प्रवेश कर जाती है और सबसे छोटी नदी है himachal pradesh की। अब इसकी बात करते हैं दोस्तों हम सहायक नदियों की। I hope आपको वीडियो पसंद आ रही होगी। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें ऐसी इंपॉर्टेंट वीडियो पाने के लिए। अब आप बात करते हैं यमुना की सहायक नदियों की। तो दोस्तों यमुना की जो मुख्य सहायक नदी है गिरी नदी, आपने सुना होगा गिरी नदी, पब्बर नदी, ये है इसकी सहायक नदियां हैं। तो दोस्तों गिरी नदी जो है ये कहाँ से निकलती है? ये निकलती है जुब्बल की कुपर चोटी से निकलती है। इससे भी क्वेश्चन बनता है गिरी नदी कहाँ से निकलती है, तो वो निकलती है कुपर चोटी से।
और कहाँ पर? ये तो पोंटा के यानी कि सिरमौर के पोंटा पोंटा साहिब जो है वहाँ पर मुकामपुर नामक स्थान पर दोस्तों यमुना नदी में मिल जाती है। तो गिरी कहाँ से निकलती है? कुपर चोटी से, और मिलती कहाँ पर है? तो मुकामपुर में। और नेक्स्ट है तो अश्वनी और जलाल जो है दोस्तों यह गिरी की सहायक नदियां हैं। तो आपने याद रखना है अश्वनी और गिरी जो है वो यमुना की सहायक नदी है, कुपर चोटी से निकलती है और मुकामपुर के पास यमुना में मिल जाती है। और अश्वनी जो जलाल हैं ये भी गिरी की सहायक नदियां हैं। अब बात करते हैं जलाल रिवर की कि जलाल कहाँ से निकलती है। तो दोस्तों जलाल जो है ये निकलती है नेही घाटी से निकलती है और ददाहू नामक स्थान पर दोस्तों यह गिरी नदी में मिल जाती है। अब नेक्स्ट है अश्वनी खड्ड। तो ये गिरी की ये भी सहायक नदी है और यह साधुपुल सोलन के पास साधुपुल सोलन के पास गिरी नदी में मिल जाती है। तो ये मेन फैक्ट हो गए गिरी नदी से संबंधित। कुपर चोटी से निकलती है, मुकामपुर के पास यमुना में मिलती है। अश्वनी और जलाल जो हैं ये गिरी की सहायक नदियां हैं और जलाल जो है वो कहाँ से निकलती है? नेही घाटी से और ददाहू में गिरी में मिल जाती है। और अश्वनी खड्ड जो है वो साधुपुल सोलन के पास गिरी नदी में मिलती है। अब बात करते हैं एक महत्वपूर्ण नदी है वो है दोस्तों टॉन्स रिवर। टॉन्स जो है ये भी यमुना की सहायक नदी है। तो दोस्तों टॉन्स नदी रूपिन और सुपिन दो नदियों के संगम नैतवार से निकलती है। तो कहाँ से निकलती है? नैतवार से। और कौन कौन से नदियों के संगम से यह बनती है? तो वो है रूपिन और सुपिन दो नदियों के संगम से। तो टॉन्स रिवर जो है दोस्तों ये भी खुदरी मांजरी के पास यमुना में मिल जाती है, जहाँ से जो यम जहाँ से जो यमुना है वो himachal pradesh में प्रवेश करती है उत्तराखंड से। अब नेक्स्ट रिवर जो है वो है दोस्तों पब्बर नदी। तो पब्बर जो है दोस्तों ये टोंस की सहायक नदी है और टोंस जो है वो यमुना की सहायक नदी है। तो दोस्तों कहाँ से निकलती है? पब्बर नदी चंद्रनाहन झील से निकलती है, यानी कि चांसल चोटी या फिर चंद्रनाहन झील से निकलती है पब्बर नदी। और पब्बर नदी जो है कहाँ पर टोंस में मिलती है? तो ये मिलती है चक्राता के पास। तो ये जो मेन फैक्ट है दोस्तों, कौन सी नदी कहाँ पर मिलती है, कौन से संगम, इसी से ही आजकल प्रश्न पूछा जाता है और सहायक ज़्यादातर खास सहायक नदियों से प्रश्न पूछा जाता है। तो पब्बर नदी जो है वो टोंस की सहायक नदी है, चंद्रनाहन झील से निकलती है और चक्राता के पास दोस्तों यह टोंस में मिल जाती है। और जो पब्बर रिवर है इसकी भी दो सहायक नदियां हैं, वो हैं आंध्रा और पटसरी जो हैं ये पब्बर नदी की दो सहायक नदियां हैं। तो कौन कौन सी? आंध्रा और पटसरी नदी जो है ये भी दो सहायक नदियां हैं दोस्तों। आंध्रा नदी और पटसरी नदी जो है ये भी सहायक नदियां हैं। किसकी? पब्बर रिवर की। तो आंध्रा नदी जो है वो चिड़गांव से और पटसरी नदी जो है ये खड़ा पत्थर से शिमला से निकलकर पब्बर नदी में मिल जाती है। तो कहाँ से निकलती है दोस्तों? आंध्रा नदी जो है वो चिड़गांव और पटसरी जो है ये खड़ा पत्थर से। तो दोस्तों ये हो गए मेन फैक्ट। और आंध्रा नदी जो है दोस्तों, आपने सुना होगा एक बार बाढ़ भी आई थी, तो चिड़गांव नदी में बाढ़, आंध्रा नदी जो आंध्रा नदी है उसमें बाढ़ आई थी और चिड़गांव गांव जो था वो बह गया था। तो दोस्तों himachal pradesh की पांच नदियों से संबंधित हमने सभी प्रश्न, महत्वपूर्ण प्रश्न जो हैं वो कवर कर लिए हैं। अगर आपको किसी प्रश्न में कन्फ्यूज़न है तो आप कमेंट करके ज़रूर बताना। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर दोस्तों इसी तरह की आप अन्य वीडियो चाहते हैं दोस्तों तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बता देना। और जहाँ पर यहाँ पर जो मिस्टेक हुई है तो दोस्तों जो मैं आपको पीडीएफ प्रोवाइड करवाऊंगा वहाँ पर आपको मैं सही कर दूंगा। तो दोस्तों thanks for watching, God bless you all.